हेलो दोस्तों, नमस्ते, सुप्रभात, जय Shri Krishna, Radhe Radhe, my soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। ये आज का आपका जब मैं वीडियो लेकर आई हूँ, आपके पार्टनर की एनर्जी लेट नाइट आपके पार्टनर आपको लेकर क्या महसूस कर रहे थे और वो कहाँ किससे बातें कर रहे थे और क्या बातें कर रहे थे, मैं यहाँ ये देखना चाहती हूँ। आपके पार्टनर आपको लेकर बातें कर रहे थे या किसी और से बातें कर रहे थे या आपके बारे में सोच रहे थे। तो लेट नाइट थॉट्स आपके पार्टनर आपको लेकर क्या महसूस कर रहे थे, अगर वो आपको लेकर बात कर रहे थे तो क्या बातें कर रहे थे, अगर वो किसी और से बातें कर रहे थे तो क्या बातें कर रहे थे। ठीक है, ऑल साइन के लिए है, कलेक्टिव रीडिंग है, सारे साइन के लोग देख सकते हैं, मेल फीमेल मैरिड अनमैरिड सबके लिए। ठीक है, रिलैक्स हो जाए, इंटेंशन सही रखे, पॉजिटिव रहें। आपके पार्टनर की ट्रू फीलिंग्स, उनकी करेंट एनर्जी अगले बड़े वीडियो में आएगी। और लेट नाइट इस वक्त की एनर्जी है, लेट नाइट आपके पार्टनर आपके लिए क्या महसूस कर रहे थे। एंजल्स प्लीज गाइड करें, डिवाइन गाइड करें, ऑल आज के दिव्य शक्ति गाइड करें, राधा रानी गाइड करे, कृष्ण गोविंद गाइड करे, दिव्य शक्ति जय महाकाल गाइड करे, हर हर शंभू हर हर। लेट नाइट मेरे व्यूवर्स के पार्टनर की फीलिंग्स क्या थी मेरे व्यूवर्स के लिए। बातें तो हो रही थी, three of pentacles, oh my God, आपको लेकर ही बातें हो रही थी। ठीक है, रीयूनियन के चांसेस दिख रहे हैं व्यूवर्स जी। Aries, Leo and Sagittarius, Capricorn, Taurus, Virgo, आपको लेकर ही बातें कर रहे थे। Two of swords, third party issue है, थर्ड पार्टी इशू है, थर्ड पार्टी इशू है। हो सकता है आपके पार्टनर इस वक्त अपनी लाइफ में परेशान हो, ठीक है, ये आपसे कहना चाहते, ये चर्चा भी कर रहे थे, लेकिन इस वक्त उन, उनके साथ सब मैं सपोर्ट नहीं कर रहा। ठीक है, कुछ परेशानियां उनके लाइफ में चल रही है। ठीक है, वो अपने आप को हील करने वाले, हील करते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन आपके तरफ ये बढ़ना चाह रहे हैं, अपनी पावर में आना चाहते हैं। द डेविल की एनर्जी, यहाँ पैशनेट और अट्रैक्शन भी था, आपके बारे में काफी लगातार सोच रहे थे डियर। ठीक है, द डेविल की एनर्जी आई है, वॉन्ड्स की भी एनर्जी आ चुकी है, सोर्ड्स की भी एनर्जी आ चुकी है, लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई, ठीक है, Capricorn, Taurus, Virgo, Aries, Leo and Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio, यहाँ पे बॉटम द डेक से है डियर। ठीक है, बॉटम द डेक से है। ठीक है, पाइसेस, कैंसर, स्कॉर्पियो, सारे साइन है। देखा जाए डियर, हो सकता है कि आपके पार्टनर थर्ड पार्टी इशू में हो। ठीक है, हो सकता है कि आपके पार्टनर बहुत ज्यादा सोशल मीडिया पे एक्टिव हो। ठीक है, लेकिन आपके पार्टनर या इनके घर में कोई है, ठीक है, जो क्लोज हो सकते हैं या थर्ड पार्टी कोई भी हो सकते हैं, जहां आपके पार्टनर आपको लेकर बात कर रहे थे, मैरिज को लेकर, कमिटमेंट को लेकर, रीयूनियन को लेकर। अगर घर में ये बात नहीं कर रहे थे तो कोई खास फ्रेंड से या फिर सोशल मीडिया पे हो या फिर उनके कॉलिग हो, जो उनके बेस्ट फ्रेंड हो, आपके पार्टनर अपने दिल की बात उनसे शेयर कर रहे थे आपको लेकर। क्या करूँ, कैसे करूँ, वो आपसे बेहद प्यार करते हैं, आपका रिश्ता बहुत खास है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसा वो बात कर रहे थे। ये रीयूनियन की प्लानिंग करें, आपसे मैरिज की प्लानिंग करें, आपको कमिटमेंट देने की प्लानिंग करें, ये फ्यूचर प्लानिंग की बात कर रहे थे, ठीक है, आपको लेकर किसी और से बातें कर रहे थे। लेकिन इस वक्त ये कहना चाहते हैं कि बहुत सारे लॉसेस का सामना कर पा रहा हूँ, बहुत सारी परेशानियां क्रिएट हो रही है मेरे लाइफ में, मैं क्या करूं, मैं अपनी पावर में आना चाहता हूँ, अपने ईगो को कंट्रोल करना चाहता हूँ, ठीक है। और आपके लाइफ में ये ऑन ऑफ करते हैं, जिस वजह से ये पर्सन कहीं ना कहीं उदास भी है, दुखी भी है और अपने आप को हील करना चाहते हैं, क्योंकि इस वक्त ये परेशान दिखाई दे रहा है, ठीक है। आप देख रहे हो कार्ड में भी ये पर्सन इस वक्त परेशान दिखाई दे रहा है, लेकिन जो कंफ्यूज्ड है ये अपने फ्रेंड से, अपने कॉलिग से, जो खास फ्रेंड है या घर के कोई फैमिली मेंबर्स है जो आपको लेकर ये बातें कर रहे हैं, वो ये कर रहे हैं कि आपसे ही आगे बढ़ना चाहते हैं, फ्यूचर में आपके साथ ही आगे बढ़ना चाहते हैं, मैरिज चाहते हैं, रीयूनियन चाह रहे हैं। तो आपको लेकर बातें हो रही थी कि आपके लिए कितना पैशनेट है, लेकिन ये किसी से भी अगर ये शेयर कर रहे हैं बात तो ये कर रहे हैं कि मैं अपने लाइफ में कल आज भी फर्क देख रहा हूँ, ऑन ऑफ उसके लाइफ में करता हूँ, लेकिन कल मैं बहुत खुश था, बहुत सेलिब्रेट कर रहा था उसके साथ, आपके बारे में बात कर रहे थे, बहुत उसके साथ मैं सेलिब्रेट कर रहा था, बहुत एंजॉय कर रहा था, लाइफ को जीने का मकसद जाग उठा था, लेकिन किसी ईगो के वजह से मैंने अपने प्यार को खोया है, ये मुझे पता है, या फिर कहीं ना कहीं उनको दुविधा है डियर कि उन्होंने आपको थर्ड पार्टी इशू में डाला है, इस बात की भी चर्चा हो रही थी। लेकिन आपके ना होने से इन्होंने देखा है कि बहुत सारे ऑब्स्टिकल का इन्होंने सामना किया है, लेकिन ये अपने ईगो को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, अग्रेसिव मूड को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं। मतलब अप, हो सकता है आपके पार्टनर बहुत याद से बहुत याद करते हैं और अगर आप नहीं मिलते हो तो आपको इमेजिन भी करते हैं, यानी कि ड्रिंकिंग वगैरह करना, स्मोकिंग वगैरह करना, अट्रैक्शन फील करना, तो ये सब आपके पार्टनर लेट नाइट भी कर रहे थे व्यूअर्स, ठीक है। मतलब होता है ना, मन नहीं लग रहा है तो बालकनी में निकल गए, ठीक है, रूम में ही स्मोकिंग कर लिया। कुछ व्यूअर्स, सबकी बात नहीं, कुछ के पार्टनर आपको इमेजिन कर बहुत ज्यादा मतलब आकर जब आप आपके तरफ आकर्षित होते हैं तो बहुत ज्यादा इमेजिन करते हैं। तो कहने का मतलब बहुत के पार्टनर आक्रोशित भी थे, गुस्सा भी थे, अग्रेसिव भी थे, ड्रिंकिंग भी, स्मोकिंग भी, ऐसी भी एनर्जी है। क्योंकि इस वक्त उनको लगातार सोचा कि आप उनके लिए बहुत ट्रू लव हो, मतलब एकदम से ट्रू लव हो, ठीक है, और लगातार ऑफर के बारे में सोच रहे थे और आपके बारे में ये चर्चा कर रहे थे। लेकिन इस वक्त इनकी परिस्थिति ठीक नहीं है, चाहे वो किसी प्रकार के लॉसेस से गुजर हो या फैमिली प्रॉब्लम्स हो या बिजनेस का प्रॉब्लम्स हो या फिर फाइनेंस का प्रॉब्लम हो या हेल्थ इशू या इनकी फैमिली में हेल्थ इशू हो या थर्ड पार्टी इशू, हर हाल में इनके पार्ट लाइफ में प्रॉब्लम्स चल रही है। और ये पार्ट आपके पार्टनर किसी और से शेयर कर रहे थे जो कि हो सकता है इनके सोशल मीडिया पे फ्रेंड हो या ऑफिस के कलीग हो, या बचपन के फ्रेंड हो, या कॉलेज के फ्रेंड हो, या स्कूल के फ्रेंड हो, ठीक है। लेकिन ये आपके बारे में बातें कर रहे थे। अगर इनके घर में कोई फैमिली मेंबर्स है, थर्ड पार्टी है, तो वहां भी आपको लेकर बातें हो रही थी, जहां अग्रेसिव मूड में थे उनसे उनको मैनिपुलेट किया जा रहा था। अगर घर की फैमिली में थर्ड पार्टी कोई है तो वहां the devil की एनर्जी में थे और फाइव पेंटिकल्स की एनर्जी में थे। कहने का मतलब घर की फैमिली जो थर्ड पार्टी थी वहां आपके पार्टनर डिस्टर्ब थे, ठीक है, उनके साथ अच्छा नहीं बन रहा था और ये आपके बारे में ही बातें कर रहे थे कि वो आपके साथ आगे जाना चाहते हैं, ठीक है। लेकिन जो कंफ्यूजन है दो माइंड में, दो चॉइस में, यहाँ किसी और से शेयर कर रहे थे आपको लेकर। ये ऑन ऑफ का सिचुएशन खत्म करना चाहते हैं, आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं, मैरिज चाहते हैं, आपके साथ रहना चाहते हैं, अपने ईगो पे काम करना चाहते हैं, अपने गुस्से पे काबू रखना चाहते हैं। देखा जाए तो बहुत व्यूअर्स आपके पार्टनर लेट नाइट आपको लेकर अट्रैक्शन भी फील कर रहे थे, कुछ के पार्टनर अग्रेसिव मूड में भी थे, थर्ड पार्टी से रिलेटेड भी मैनिपुलेटिंग एनर्जी में थे, लेकिन आपके बारे में जो भी बातें कर रहे थे आपको लेकर अच्छी बातें कर रहे थे किसी फ्रेंड से, चाहे वो कॉलेज की हो, सोशल मीडिया पे हो, स्कूल के बचपन का स्कूल का हो, या क्लोज फ्रेंड हो, या कॉलीग हो, ये किसी से आपके बारे में बात कर रहे थे कि वो आपके साथ ही फ्यूचर देखते हैं, उन्होंने आपके साथ गलत किया है तो आज इनको बहुत ऑब्स्टिकल का सामना करना पड़ रहा है, ठीक है। तो हर हाल में आपके पार्टनर आपको लेकर पैशनेट एनर्जी में थे, लेकिन अपने ईगो पे ये काम करना चाहते और ये किसी से बात भी कर रहे थे कि मैं अपने पावर में आना चाहता हूँ, ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं ईगो मेरा पीछा नहीं छोड़ता। तो कहने का मतलब आपके पार्टनर में ईगो भी है, ईगो की वजह से भी आप लोग में डिस्टेंस मेंटेन हुआ है, ठीक है। थर्ड पार्टी और ईगो की वजह से भी, कुछ फाइनेंस की वजह से भी कुछ ना कुछ ऑब्स्टिकल आए हैं, जहां इस पर्सन को ये एहसास हो रहा है और ये बातें भी कर रहे हैं कि आप उनके लिए बहुत खास और इंपॉर्टेंट हो और आपको ये रिस्पेक्ट करते हैं, आप उनके लिए सब कुछ हो। इलेवन इलेवन की एनर्जी दी है, तो आपके पार्टनर आपके तरफ रीयूनियन की प्लानिंग कर रहे थे, आपके तरफ बढ़ने की प्लानिंग कर रहे थे और किसी से आपको लेकर गाइडेंस भी ले रहे थे और दिल की बात शेयर भी कर रहे थे। लेकिन घर में अगर किसी से फैमिली मेंबर से बात कर रहे थे, थर्ड पार्टी से बात कर रहे थे, तो आपके खिलाफ थी, जहां आपके पार्टनर उनके ऊपर अग्रेसिव थे, फाइट मतलब होता है अग्रेसिव मतलब मैनिपुलेटिंग वाली एनर्जी थी, या इनके फादर फिगर हो, सिस्टर हो, मदर हो, या करेंट कोई पार्टनर हो, या कोई और किसी के साथ आपके पार्टनर रह रहे हो, तो उनके साथ अच्छा नहीं था, क्योंकि यहाँ पे the devil की एनर्जी आई है, यहाँ पे फाइव ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी आई। तो फैमिली या थर्ड पार्टी से बात हो रही थी तो प्रॉब्लम थी, किसी और से बातें कर रहे तो आपको लेकर कर रहे थे, जो कि लाइफ में आगे बढ़ने के लिए, आपको अपना बनाने के लिए ऐसी बातें हो रही थी। लेकिन ये अपने ईगो पे काबू काबू रखना चाहते हैं, ये उनसे बोले कि मैं कैसे क्या करूं, क्योंकि ये आपसे बेहद प्यार करते हैं और बहुत यूनिक रिश्ता है। इलेवन इलेवन की एनर्जी यानी फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी, ट्विन सोल की एनर्जी होती है, डिवाइनली गाइडेड होती है, बहुत पॉजिटिव कार्ड है ये कार्ड, बहुत ही पॉजिटिव है, बहुत ही पॉजिटिव है, बहुत ही पॉजिटिव है। लेकिन जो भी आपके पार्टनर जिससे बात कर रहे थे आपको लेकर एकदम नंबर वन, एकदम माइंड ब्लोइंग वाली बात कर रहे थे, ये आपके लिए पैशनेट भी हो रहे थे। तो किसी से गाइडेंस लेते हुए अपने दिल की बात शेयर कर रहे थे। अगर ये आपसे बात नहीं कर रहे थे तो किसी और से बातें कर रहे थे जो आपको लेकर कर रहे थे। फैमिली मेंबर से बात हो रही थी थर्ड पार्टी से, तो वहां मैनिपुलेटिंग एनर्जी थी, फादर फिगर हो या कोई फीमेल हो। घर की बात हो रही थी तो वहाँ लॉसेस की एनर्जी थी, अग्रेसिव मैनिपुलेटिंग की एनर्जी थी। लेकिन आपके पार्टनर इतना आपके लिए सोच रहे थे, कम बड़ी बात है व्यूवर जी। तो आपके पार्टनर आपकी तरफ़ बढ़ना चाह रहे थे, रियूनियन चाह रहे थे और कुछ आपकी तरफ़ बढ़ने, एक्शन लेने की सोच रहे थे, ठीक है। तो ये थी लेट नाइट आपके पार्टनर की एनर्जी। वीडियो अच्छी लगे डियर तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ dear. God bless you, thank you.